Hello everyone, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस Defence Point यूट्यूब चैनल पर मैं स्वागत करता हूं। आज हम द्विघात समीकरण Quadratic Equation के बारे में चर्चा करेंगे, इसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे। इससे पहले मैंने इस चैप्टर के बारे में विस्तार से एक वीडियो बना रखा है, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, पहले जाकर उस वीडियो को देखना, फिर प्रैक्टिस क्वेश्चन करना। ये जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो नेवी कोस्ट गार्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है ये। चलिए सेशन शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही नया वीडियो आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक हमारा क्या है, बोल रहा है कि एक समीकरण है, माना एक समीकरण है ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इक्वल टू जीरो, जहाँ ए बी सी पूर्णांक है का एक मूल तीन प्लस का रूट पाँच है, तो दूसरा मूल क्या होगा। देखिए क्वेश्चन में मेरे को एक मूल दे रखा है तीन प्लस का रूट पाँच। मैंने इससे पहले वाले वीडियो में चर्चा की थी, जो ये तीन प्लस का रूट पाँच है वो एक अपरिमेय संख्या होती है। क्या? अपरिमेय संख्या, यानी कि तीन प्लस का रूट पाँच है वो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय मूल है। मैंने बताया था अपरिमेय मूल हमेशा एक दूसरे के संयुग्मी होते हैं, तो अपरिमेय मूल हमेशा एक दूसरे के क्या होंगे, संयुग्मी होंगे। तो अल्फा बराबर दे रखा है तीन प्लस का रूट पाँच, तो बीटा बराबर क्या होगा, संयुग्मी होगा, तो बीटा का मान होगा तीन माइनस का रूट पाँच। ये कंसेप्ट मैंने इससे पहले वाले वीडियो में करा चुका हूँ। इस कंसेप्ट को अभी आपने नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर देखें। और इसका जो सूत्र होता है कि अपन को समीकरण ज्ञात करना हो तो कैसे करेंगे, समीकरण का सूत्र होता है एक्स स्क्वायर माइनस का अल्फा प्लस बीटा एक्स और plus alpha dot beta equal to zero. तो देखो एक्स स्क्वायर का मान मेरे को दे रखा है, अल्फा का मान मेरे पास में है, बीटा का मान मेरे पास में है। यहाँ पर अल्फा और बीटा का मान रखो, यहाँ पर अल्फा डॉट बीटा का मान रखो और आपके सामने इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। लेकिन हमको तो केवल मूल ही पूछा है, तो इसका आंसर होगा तीन प्लस का रूट पाँच। चलिए हमारा क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो है, एक समीकरण दे रखी है p minus का q x square plus का q minus का are x plus का are minus का p equal to zero. इसके रूट दे रखे हैं, मूल को इंग्लिश में रूट बोलते हैं, इसके रूट क्या होंगे ये मेरे को पूछा है। मैंने आपको एक कंडीशन बताई थी ये Quadratic Equation के चैप्टर में, क्या बताई थी, मैंने बताया था यदि कोई समीकरण इस रूप इस रूप में हो ए एक्स स्क्वायर, एक मिनट, कोई समीकरण इस रूप में हो कि ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इक्वल टू जीरो के रूप में अगर कोई भी आपके सामने Quadratic Equation हो, जहां पर जहां पर a plus b plus c equal to zero, यदि a plus b plus c का मान जीरो हो तो उसके दो मूल, एक मूल तो हमेशा अल्फा बराबर एक होता है और दूसरा मूल बीटा बराबर होता है सी बट्टे ए। तो चलिए यहाँ पर देखो, ये देखो p minus का q है एक का मान, तो p minus का q plus b का मान है q minus का r, q minus का r plus c का मान है r minus का p, r minus का p equal to, देखो देखे p से p cancel हो गया, q से q cancel हो गया, r से r cancel हो गया। इसका मतलब जो ए बी सी का मान है वो यहाँ पर भी जीरो है, ए बी सी का मान यहाँ पर भी क्या है, जीरो है। तो इधर देखना, मैंने बताया था यदि ए बी सी का मान जीरो है तो एक मूल तो हमेशा एक होगा, तो इसका एक मूल तो होगा एक। दूसरा मूल मैंने बताया था सी बट्टे ए, जहां सी का मान क्या है आर माइनस का पी, तो आर माइनस का पी बट्टे में एक का मान क्या है पी माइनस का क्यू। ये तो हो जाएगा बीटा का मान और ये हो जाएगा अल्फा का मान, अर्थात एक मूल होगा अल्फा बराबर एक, दूसरा मूल होगा बीटा बराबर आर माइनस का पी बट्टा पी माइनस का क्यू। ये कंसेप्ट भी मैंने इससे पहले वाले वीडियो में करवा रखा है। चलिए इसके बाद में क्वेश्चन तीन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, मेरे को दे रखा है दो प्लस का एक बट्टे दो प्लस का एक बट्टे दो प्लस का डॉट डॉट अनंत तक चल रहा है। देखो ये है, ये देखो ये पार्ट है, ये पार्ट बार बार रिपीट हो रहा है, ये पार्ट बार बार रिपीट हो रहा है। तो आप मेरे को ये बताओ, ये दो प्लस का दो प्लस का एक बट्टे दो प्लस का एक बट्टे दो, ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट वो बार बार रिपीट हो रहा है। मैं क्या मान लूँ, इस पार्ट को y मान सकता हूँ। देखो मेरे पास में ये है y बराबर दो प्लस एक बट्टे में दो प्लस एक बट्टे में दो प्लस डॉट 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 इस प्रकार से अनंत है। मेरे को आप ये बताओ, यदि कोई समुद्र है उसमें से आप एक बाल्टी पानी भर लेते हो तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर देखो ये तो अनंत तक चल रहा है, कहाँ तक, अनंत तक चल रहा है, तो ये तो एक समुद्र है। तो मैं यहाँ से देखो इसको क्या मान लेता हूँ, y मान लेता हूँ। ये भी y का ही काम करेगा, क्योंकि मैंने ये दो प्लस का एक इसमें से निकाल लिया तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं इसको किस प्रकार से लिखूंगा, y equal to दो प्लस का वन अपॉन वन अपॉन इस सारे मान को मैं y लिख देता हूँ, इस सारे मान को क्या लिख देता हूँ, y लिख देता हूँ, क्योंकि मैं y में से ये दो प्लस का वन निकाल लेता हूँ तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि समुद्र में से आप एक बाल्टी जल लेते हो तो समुद्र में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखो इस इक्वेशन को अपन सोल्व करते हैं। मेरे पास में बना y बराबर दो वाई प्लस का वन बट्टे में y, y को इधर वज्र गुणा करो तो y square plus का sorry y square equal y square equal to एक minute, y square equal to दो वाई प्लस का वन, ये मेरे पास में इक्वेशन बनी। इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, कैसे करेंगे, इधर देखो इक्वेशन है वाई स्क्वायर प्लस का टू वाई प्लस का वन, एक मिनट इक्वेशन देख लो, वाई स्क्वायर बराबर दो वाई है, इक्वेशन है, इक्वेशन देखो, इक्वेशन ये है कि वाई स्क्वायर बराबर दो वाई प्लस का वन, तो मैं क्या करूंगा वाई स्क्वायर माइनस का दो वाई माइनस का वन इक्वल टू जीरो। अब देखो इस माइनस दो के ऐसे गुणनखंड करो, गुणा करने पर माइनस एक और जोड़ने पर माइनस दो प्राप्त हुई। यदि मैं माइनस दो और माइनस एक लेता हूं तो प्लस का दो होगा, इसका मतलब अपन इसको श्रीधराचार्य से कर ले तो y का मान होगा माइनस का, श्रीधराचार्य का सूत्र होता है, यहाँ पर देख लो, x बराबर माइनस का b plus minus का अंडर रूट का बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी बट्टे में टू ए, ये श्रीधराचार्य का सूत्र होता है। तो यहाँ पर देखो ए का मान क्या है, तुलना कर लो, ए का मान है एक, बी का मान है माइनस का दो और सी का मान देखो, सी का मान भी माइनस का एक, ठीक है। तो यहाँ पर देखो माइनस बी का मान कितना है माइनस का दो plus minus under root B का स्क्वायर कितना है माइनस दो का स्क्वायर चार, माइनस चार डॉट एक का मान एक और सी का मान माइनस का एक, और बट्टे में क्या है दो गुणा एक का मान एक हो गया, कितना एक। तो y बराबर माइनस दो और माइनस प्लस का हो जाएगा तो प्लस का दो प्लस माइनस अंडर रूट, ये देखो चार माइनस, ये देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो चार प्लस का चार यानी कि आठ, आठ को मैं लिख दूं चार इंटू दो, बट्टे में दे रखा है दो। देखो यहां से यहां से देखो दो कॉमन आ रहा है, चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, दो कॉमन आएगा तो y बराबर एक प्लस माइनस का अंडर रूट अंडर रूट दो बचेगा और बट्टे में क्या है दो कॉमन आएगा तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा। मेरे पास में जो मान आया वो आया y बराबर एक तो आया वन प्लस माइनस का रूट दो, ये तो एक मान हो जाएगा y बराबर वन प्लस का रूट दो और दूसरा मान हो जाएगा y बराबर वन माइनस का रूट दो। इस इक्वेशन के दो मूल होंगे, एक तो होंगे वन प्लस का रूट दो, एक होगा वन माइनस का रूट दो। यही तो पूछा था, यही तो देखो इक्वेशन में पूछा था कि इसका मान क्या होगा, इसका मान ये होगा y बराबर एक तो होगा वन प्लस रूट दो, एक होगा वन माइनस का रूट दो। समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर चार है। ये देखो क्वेश्चन नंबर चार ही है। क्वेश्चन नंबर चार बोल चार बोल रहा है कि x बराबर अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट दो प्लस डॉट डॉट अनंत, ये भी अनंत तक जा रहा है, यही भी उसी समीकरण की तरह काम कर रहा है, ये भी समुद्र है, इसमें से मैं एक को निकाल लूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं इसको क्या लिखूंगा, x equal to, ये देखो रूट का दो, और इस भाग को मैं फिर से क्या लिख देता हूँ, वापस से x लिख देता हूँ। क्या लिख देता हूँ, x, क्योंकि इस रूट दो को निकालने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये तो वैसे ही अनंत तक जा रहा है। इधर देखो मैं इनका वर्गमूल वर्ग करता हूँ तो एक्स स्क्वायर बराबर दो प्लस का एक्स, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का दो इक्वल टू जीरो। तो माइनस एक्स के ऐसे गुणनखंड करो कि जोड़ने पर माइनस एक और गुणा करने पर माइनस का दो हो। तो मैं एक तो कर लेता हूँ माइनस का दो और एक कर लेता हूँ प्लस का एक, जोड़ेंगे तो माइनस का एक होगा, गुणा करेंगे तो माइनस का दो, अर्थात x minus का दो और x plus का वन, इसके दो गुणनखंड हो गए। तो x का मान एक तो हो जाएगा प्लस का दो और एक हो जाएगा x का मान माइनस का एक। समझ में आया होगा। देखो x का मान ही तो पूछा है, तो एक तो हो जाएगा प्लस का दो, एक हो जाएगा माइनस का एक, क्योंकि माइनस एक्स के दो गुणनखंड होंगे, माइनस दो और प्लस का एक। ठीक है, समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है question number five. Question number five बोल रहा है यदि कोई समीकरण दे रखी है दो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन लेमड़ा माइनस का टू एक्स प्लस का लेमड़ा प्लस का फोर इक्वल टू जीरो के मूल दे रखे हैं, परिमाण में बराबर तथा चिन्ह में विपरीत हो तो लेमड़ा का मान ज्ञात करो। देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, क्या बताई थी, मैंने कहा था यदि परिमाण में बराबर दे रखा है और चिन्ह में विपरीत दे रखा है तो यह कंडीशन बताई थी, अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है, माइनस का बी बट्टा ए। तो देखो अल्फा का मान मेरे को माइनस का बी बट माइनस का बीटा के बराबर दे रखा है, ये बोल रहा है परिमाण में बराबर, ये परिमाण में मैंने बराबर कर दिया और चिन्ह में विपरीत यानी कि माइनस बीटा कर दिया। समझ रहे हो। चलो मैं अल्फा और बीटा की जगह यहां पर देखो मैं अल्फा की जगह क्या लिख देता हूं, अल्फा की जगह लिख देता हूं माइनस का बीटा और प्लस का बीटा, और लेमड़ा का मान चाहिए इक्वल टू माइनस का बी, यहां पर देखो माइनस का बी ये है तो बी माइनस बी का मान है तीन, लेमड़ा माइनस का टू, यहाँ पर बड़ा कोष्टक लगा दो, बट्टे एक का मान है दो, ये हो गया दो। इसको सोल्व करना, माइनस बीटा और प्लस बीटा कैंसिल, यानी कि दो भी इसके जीरो में जाएंगे, ये इधर जीरो बचा, दो भी जीरो में जाएगा तो जीरो हो जाएगा, अर्थात मेरे पास में बचेगा तीन लेमड़ा माइनस का टू इक्वल टू जीरो, ये मान मेरे पास में बचेगा। तो इधर देखो ये हो जाएगा तीन लेमड़ा माइनस का तीन को दो से गुणा करेंगे छः इक्वल टू जीरो, तो तीन लेमड़ा तीन लेमड़ा बराबर छः, लेमड़ा का मान हो जाएगा छः बट्टे तीन, यानी कि लेमड़ा का मान हो जाएगा कितना, दो। तो इस लेमड़ा का मान कितना होगा, दो होगा। कंडीशन ध्यान में रखना, अल्फा प्लस बीटा का मान माइनस का बी बट्टा है, फिर क्वेश्चन बोल रहा है अल्फा का मान माइनस का बीटा के बराबर है, यहाँ पर माइनस बीटा रखो ये जीरो हो जाएगा, दो भी जीरो में जाएगा, माइनस वन भी जीरो में जाएगा और तीन भी जीरो में भेज सकते हो, लेमड़ा का मान दो के बराबर होगा। समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है हमारा, वो बोल रहा है के का वह मान जिसके लिए समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस का के एक्स प्लस का एक्स प्लस का आठ इक्वल टू जीरो के मूल वास्तविक एवं बराबर है। पहले तो आप इस इक्वेशन को पूरी सोल्व करो। पूरी इक्वेशन कैसे सोल्व करेंगे, देखो ये दे रखा है दो एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ से मैं एक्स कॉमन लेता हूँ, यहाँ से मैं एक्स कॉमन लेता हूँ, ये मैंने एक्स कॉमन ले लिया। इधर देखो यहाँ पर बचा माइनस का के और यहाँ पर बचा माइनस एक्स कॉमन लेता हूँ, किससे, माइनस एक्स मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर देखो प्लस का के बचेगा और फिर माइनस का वन बचेगा, के माइनस का वन और प्लस के आठ इक्वल टू जीरो। मेरे पास में इक्वेशन है ये। अब देखो बोल रहा है मूल वास्तविक एवं बराबर, मूल वास्तविक एवं बराबर की मैंने एक कंडीशन बताई थी आपको, वो थी बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी का मान इक्वल टू जीरो के बराबर होता है। ये कंडीशन भी मैंने इससे पहले वाले वीडियो में Quadratic Equation में बता रखी थी। देखो बी का मान, बी का मान मेरे पास में है माइनस का के माइनस का वन, तो माइनस का के माइनस वन का होल स्क्वायर ये हो गया बी का मान, माइनस चार, ए का मान है दो, डॉट सी का मान है आठ इक्वल टू जीरो। ये सेशन आपके लिए नेवी कोस्ट गार्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो ये माइनस का स्क्वायर प्लस का वन हो जाएगा, के माइनस वन का होल स्क्वायर क्या होगा, के स्क्वायर माइनस का टू के और प्लस का वन और माइनस का आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दो चौसठ इक्वल टू जीरो। इधर देखना ये हो गया के स्क्वायर माइनस का टू के और माइनस का sixty three equal to zero. अब देखो गुणा करने पर क्या आना चाहिए, माइनस के सिक्सटी थ्री, और जोड़ने पर क्या आना चाहिए, माइनस के दो। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, इसके टुकड़े कर दूं, एक तो माइनस का नौ कर दूं और एक प्लस का सात कर दूं, जोड़ेंगे तो माइनस का दो, गुणा करेंगे तो नौ सत्ते तिरसठ यानी माइनस का तिरसठ हो रहा है, यही तो हो रहा है। तो देखो के स्क्वायर, एक मिनट, देखो के स्क्वायर माइनस का दो के और माइनस का तिरसठ था इक्वल टू जीरो। मैंने एक तो कर दिया के माइनस का नौ किया और एक कर दिया के प्लस का के प्लस का सात इक्वल टू जीरो। यहाँ पर आप ध्यान में रखना, यदि के का गुणांक एक है तो आप डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो के माइनस का नौ और के प्लस का सात। के का गुणांक एक है तो, नहीं तो आप कैसे करोगे, उसको सोल्व करना पड़ेगा पूरा। तो देखो एक तो आ रहा है के का मान नौ और एक आ रहा है के का मान माइनस का सात। ये के का मान ही तो पूछा था मेरे को, देखो यहाँ पर के का मान ही तो पूछा था, के का वे मान ज्ञात करो। देखो के का वे मान ज्ञात करो जिसके लिए ये समीकरण है कि मूल वास्तविक एवं बराबर है। तो के के मान कौन कौन होंगे, एक तो हो गए माइनस सॉरी प्लस के नौ और एक होगा माइनस का सात, ये के के मान होंगे। चलिए हमारा next question number seven, क्वेश्चन नंबर सेवन बोलो कि द्विघात समीकरण दे रखा है दो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो के मूल ज्ञात करने के मूल क्या होंगे। क्वेश्चन दे रखा है ये। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। द्विघात समीकरण दे रखी है दो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन एक्स प्लस का वन। देखो दो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो। देखो तीन के ऐसे गुणनखंड करो कि जोड़ने पर क्या है दो इंटू एक यानी गुणा करने पर दो इंटू एक यानी दो आने चाहिए और जोड़ने पर तीन। तो मैं इसको एक तो दो से एक एक जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा, गुणा करेंगे दो हो जाएगा। अब देखो अपन डायरेक्ट नहीं लिख सकते कि x plus का दो, यहाँ पर दो गुणा में है तो इसलिए क्या करेंगे दो एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स प्लस का x plus का वन इक्वल टू जीरो ऐसे करेंगे, क्योंकि मैंने तीन एक्स को दो एक्स प्लस का एक्स में तोड़ दिया। अब देखो इसमें से दो एक्स कॉमन आ रहा है तो यहाँ पर बचा एक्स प्लस का वन और इसमें से वन कॉमन आ रहा है, वन कॉमन आ रहा है तो बचेगा एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो। अब देखो यहाँ पर क्या है वन है, एक मिनट, प्लस का वन। देखो इसमें से x plus one दोनों में से कॉमन आ रहा है तो ये आ गया x plus का वन कॉमन और ये बचा दो एक्स प्लस का वन इक्वल टू क्या है जीरो। अब देखो एक तो x का मान यहाँ से आ गया, x का मान माइनस का एक और एक x का मान यहाँ से आ गया x बराबर माइनस का एक बट्टे दो, तो x के मान दो प्राप्त हुए। एक तो हुआ x का मान माइनस का एक, एक x का मान माइनस का एक बट्टा दो। तो इस इक्वेशन के दो मूल होंगे, कौन कौन से, एक तो अल्फा का मान मान लो माइनस का एक और बीटा का मान मान लो माइनस का एक बट्टा दो। आप इससे कोई नहीं फर्क पड़ने वाला कि आप बीटा का मान माइनस एक मानो और अल्फा का मान माइनस एक बट्टा दो मानो, कुछ भी मान सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए हमारा question number eight, next question पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, बोल रहा है यदि कोई समीकरण दे रखी है एक्स स्क्वायर माइनस का आठ एक्स प्लस का ए स्क्वायर माइनस का छः ए इक्वल टू जीरो के मूल वास्तविक हो तो, देखो पहले मैंने आपको ये बता रखा था इसके मूल वास्तविक होंगे। कब होंगे, जब मूल वास्तविक का मतलब बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी का मान ग्रेटर देन इक्वल जीरो हो, अर्थात इसका मान नेगेटिव नहीं हो तो मूल वास्तविक होंगे। ये बोल रहा है मूल वास्तविक है, यदि मूल वास्तविक और बराबर दोनों होते तो मैं यहाँ पर केवल इक्वल करता, लेकिन ये तो ग्रेटर देन इक्वल होगा क्योंकि मूल वास्तविक दे रखा है केवल, तो मूल वास्तविक होगा। बी का मान देखो यहाँ से माइनस का आठ, माइनस का आठ का स्क्वायर चौसठ, माइनस चार, एक का मान एक है और सी का मान ए स्क्वायर माइनस का छः ए है, इसका मान है वो ग्रेटर देन इक्वल जीरो है। देखो ये तो हो गया चौसठ, ये माइनस का चार, ए स्क्वायर ये देखो माइनस का चार ए स्क्वायर और ये देखो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, प्लस का छः चौक चौबीस a equal greater than equal zero. ये मेरे पास में इक्वेशन बन गई जिसमें से मैं माइनस कॉमन लेता हूँ, क्योंकि ए का मान नेगेटिव है तो माइनस कॉमन लूंगा तो ये असमिका है, इसका चिन्ह परिवर्तित होगा, तो होगा देखो चार ए स्क्वायर माइनस का चौबीस ए और प्लस माइनस का चौसठ, माइनस का चौसठ और लेस देन इक्वल जीरो हो जाएगा। ये ध्यान रखना, किसी भी इक्वेशन को यदि आप माइनस से गुणा करो या फिर माइनस कॉमन लो तो उसका जो ये चिन्ह है इस समीकरण का वो परिवर्तित होता है, इस चीज को दिमाग में रखना। चलिए मैं इसमें से चार कॉमन लेता हूं और उधर भेज देता हूं जीरो में, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर, क्या होगा a square, a square minus का छः चौक चौबीस यानी छः ए और माइनस का आठ चौक सॉरी सोलह होगा, कितना सोलह चौक चौसठ होता है ना, सोलह होगा, कितना सोलह, लेस देन इक्वल जीरो। यहां से देखो माइनस छः के ऐसे गुणनखंड करो कि गुणा करने पर माइनस के सोलह आए और जोड़ने पर माइनस के छः, तो मैं इसका ए गुणनखंड कर देता हूँ माइनस का एट और ए गुणनखंड कर देता हूँ क्या प्लस के दो, जोड़ेंगे तो माइनस का छः, गुणा करेंगे तो माइनस का सोलह। तो इधर देखो ए स्क्वायर माइनस का छः ए और माइनस का सोलह इक्वल टू जीरो दे रखा था, तो एक तो हो गया माइनस का आठ, तो ए माइनस का आठ क्योंकि ए के गुणा कोई नहीं है डायरेक्ट लिख सकता हूँ, और ए प्लस का दो इक्वल टू जीरो, तो एक तो ए का मान आ गया आठ और एक ए का मान आ गया माइनस का दो। अब देखो इसका मान बराबर नहीं है, यह ये चीज ध्यान में रखना, क्योंकि देखो यहाँ पर मैंने बर, यहाँ पर देखो बराबर नहीं है हमारे मान, देखो बराबर नहीं, लेस देन इक्वल है, ये एक असमिका है, तो यहाँ पर ध्यान रखना असमिका है तो यहाँ पर देखो लेस देन इक्वल लगाओ, क्या लगाओ लेस देन इक्वल जीरो, ये भी लेस देन इक्वल जीरो और ये भी देखो लेस देन इक्वल जीरो होगा और ये भी लेस देन इक्वल जीरो होगा। ठीक है, यहाँ पर देखो ए का मान लेस देन इक्वल, एक का मान लेस देन इक्वल माइनस का दो होगा। चलो अब कैसे करेंगे, अब कैसे करेंगे, इधर देखना, यहाँ पर है एक का मान, यहाँ पर क्या दे रखा है एक का मान लेस देन इक्वल प्लस का आठ। अब कैसे करेंगे, चलो इधर देखो, इधर देखो, इधर एक ये संख्या रेखा है, यहाँ पर एक बिंदु है वो है माइनस का दो, यहाँ पर है आठ, यहाँ पर बोल रहा है आठ से, आठ से छोटा और आठ से बराबर, तो देखो यहाँ से आठ से छोटा इधर होगा और बराबर होगा तो इसको डायरेक्ट कर दो। ठीक है, उसके बाद देखो माइनस दो से छोटा और बराबर, तो इधर देखो, इधर माइनस दो से भी क्या छोटा, माइनस दो से छोटा किस तरफ होगा, इधर ही तो होगा, इधर माइनस अनंत है, इधर देखो माइनस दो से छोटा और इसका इक्वल है, यानी कि इसको बराबर करो। अब इसमें से कॉमन पार्ट क्या है, यही तो है, देखो यहाँ से दोनों लाइनें जा रही है, यहाँ से दोनों लाइनें जा रही है, तो इसका मतलब कॉमन पार्ट है वो माइनस अनंत से माइनस का दो होगा, और दो क्या है सम्मिलित है तो बड़ा कोष्टक, इधर छोटा कोष्टक, और एक का मान यहाँ से यहाँ तक बिलोंग करेगा। समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा था यही, यदि समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस का आठ एक्स प्लस का ए स्क्वायर माइनस का छः ए दे रखे हैं तो मूल वास्तविक है, तो बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी का मान ग्रेटर देन जीरो, और फिर इक्वेशन को सॉल्व करना, आपके पास में ये मान आ जाएगा। ठीक है, चलिए question number nine, question number nine क्या है, यदि एक समीकरण दे रखी है चार एक्स स्क्वायर प्लस का पी एक्स प्लस का नौ इक्वल टू जीरो, इसके मूल समान है तो पी का निरपेक्ष मान ज्ञात करो। चलो मूल समान है तो मैंने बताया था यदि मूल समान है तो बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी का मान जीरो, यदि मूल केवल वास्तविक है तो ग्रेटर देन जीरो होता है। ये मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता रखा है। देखो यहाँ पर बी का मान है पी, तो पी का स्क्वायर माइनस चार, एक का मान चार डॉट सी का मान नौ इक्वल टू जीरो, तो पी का मान ज्ञात करना है। देखो पी स्क्वायर बराबर कितना, पी स्क्वायर बराबर कितना, इधर देखो यहाँ पर लिखो नौ, इधर भी लिख दो चार, इधर भी चार लिख दो, ये हो गए प्लस के, और पी का मान देखो नौ चार चार, गुणा नहीं करना है ताकि इजी हो, गुणा नहीं करना है ताकि इजी हो। देखो पी बराबर नौ का वर्गमूल हो गया तीन, दो का चार का वर्गमूल फिर से दो, और इस चार का वर्गमूल फिर से दो, यानी कि दो चौक दो दुए चार, चार को तीन से गुणा करो तो पी का मान आएगा बारह, डायरेक्ट पी का मान आएगा बारह। यहाँ पर चाहो तो गुणा भी कर सकते हो, चार चौक सोलह, सोलह को नौ से गुणा करोगे तो एक सौ चौवालीस, फिर एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होगा। यदि आप ऐसे करो तो भी अच्छा है, किसी से भी कर सकते हो। चलिए question number ten, question number ten बोल रहा है के का वह मान जिसके लिए वर्ग समीकरण के एक्स स्क्वायर प्लस का वन बराबर के एक्स बराबर के एक्स, आगे क्या दे रखा है दिखाई नहीं दे रहा, एक मिनट, बराबर के एक्स प्लस का है, प्लस का तीन एक्स माइनस का ग्यारह एक्स स्क्वायर के मूल वास्तविक तथा बराबर है। पहले तो आप इक्वेशन को क्या करो, सोल्व करो। कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर दे रखा है k x square, k x square plus का वन बराबर के एक्स प्लस का तीन एक्स माइनस का ग्यारह एक्स स्क्वायर। देखो ग्यारह एक्स स्क्वायर को मैं इधर लाता हूँ तो प्लस का हो जाएगा और एक्स स्क्वायर कॉमन लिया तो क्या बचेगा, के प्लस का ग्यारह, के प्लस का ग्यारह, एक मिनट, ये देखो ये हुआ के, ये प्लस का ये ग्यारह, ठीक है। अब देखो इधर है, इसमें से x common लेता हूँ, इसमें से क्या लेता हूँ, x common लेता हूँ तो बचेगा k plus का थ्री, और ये देखो प्लस का है वो इधर माइनस का वन हो जाएगा, इक्वल, ये तो बराबर दे रखा है। इधर देखो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर के प्लस का इलेवन माइनस का हो जाएगा के प्लस का थ्री इंटू एक्स और प्लस का वन इक्वल टू जीरो। ये मेरे पास में इक्वेशन है। अब देखो मूल वास्तविक तथा बराबर है तो इसकी कंडीशन होती है बी स्क्वायर माइनस का four A C equal to zero, जहां पर बी का मान दे रखा है माइनस का के प्लस का तीन, तो माइनस का के प्लस का तीन का स्क्वायर हो जाएगा के प्लस का तीन का स्क्वायर, क्योंकि माइनस का स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा, बराबर चार, बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। चलो नेक्स्ट पेज में कर लेते हैं। के प्लस नेक्स्ट पेज है के प्लस तीन है वो माइनस के और इसका स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर का मान, माइनस चार डॉट ए का मान देखो, ए का मान क्या दे रखा है, ए का मान हो गया के प्लस का इलेवन, क्या ये देखो के प्लस का इलेवन है ए का मान और सी का मान है एक। चलो ये देखो के का मान के प्लस इलेवन और सी का मान एक, तो इधर रखते हैं, इधर रखते हैं, ए का मान था के प्लस का इलेवन और सी का मान था एक इक्वल टू जीरो। इसको सोल्व करो, माइनस का स्क्वायर प्लस का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा के स्क्वायर प्लस का छः के प्लस का नौ, ए प्लस बी का होल स्क्वायर से करना है, माइनस का चार के और माइनस का चौवालीस बराबर जीरो। इधर देखना ये हो गया के स्क्वायर, ये हो गया प्लस का दो के और नौ, चौवालीस में से नौ जाएगा तो माइनस के पैंतीस इक्वल टू जीरो। अब इसको सोल्व करो और के का मान निकालो। इसको सोल्व करेंगे डायरेक्ट श्रीधराचार्य से कर लो, या फिर आप ऐसा करो दो के गुणनखंड कर लो, एक तो प्लस के सात कर लो और माइनस के पाँच कर लो, ठीक है। माइनस के पाँच और प्लस के सात गुणा करने पर माइनस का पैंतीस और जोड़ेंगे तो प्लस का दो, तो के का मान के प्लस का सात और के माइनस का पाँच इक्वल टू जीरो। के माइनस का पाँच है यहाँ पर, तो एक तो हो जाएगा के का मान प्लस का पाँच और एक हो जाएगा के का मान माइनस का सात। यही तो ज्ञात करना था, के का मान ज्ञात करना था। ये देखो के का मान आ गया मेरे पास में, ये देखो के का मान ज्ञात करना था, तो के का मान क्या आया, एक तो आया कितना, एक तो के का मान आया, देखो इधर देखो इसमें के का मान माइनस का माइनस का सात, ये देखो माइनस का सात और ये प्लस का पाँच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number eleven, question number eleven क्या बोल रहा है, यदि एक समीकरण दे रखी है चार एक्स स्क्वायर प्लस का छः पी क्यू एक्स छः पी एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो के मूल समान हो तो के का मान ज्ञात करो। इधर देखो मूल समान है तो इसकी कंडीशन एक ही है, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी का मान जीरो के बराबर कर दो, जहां बी का मान क्या है छः पी, तो छः पी का स्क्वायर छः पी का स्क्वायर माइनस चार इंटू ए का मान है चार इंटू सी का मान है एक बराबर जीरो के बराबर कर दो। छः पी स्क्वायर यानी कि छत्तीस पी स्क्वायर माइनस का सोलह इक्वल टू जीरो। देखो पी स्क्वायर का मान पी स्क्वायर का मान सोलह इधर माइनस के तो प्लस के सोलह और ये गुणा में है तो बट्टे में छत्तीस। यहाँ से कैंसिल करो, दो के पाड़े से ये तो हो जाएगा आठ बार और ये दो के पाड़े से कितनी बार छत्तीस, दो के पहाड़े से कितनी बार, देखो दो के पहाड़े से काटोगे तो अट्ठारह बार, फिर दो के पहाड़े से कट रहा है यानी कि ये नौ, ये सॉरी चार बार, ये तो हो गया चार बार, कितनी बार, ये हो गया चार बार और ये हो गया नौ बार। अब देखो पी स्क्वायर का मान ये दे रखा है तो पी का मान हो जाएगा इसका अंडर रूट यानी कि दो बट्टे तीन, ये हो गया पी का मान, पी का मान हो गया दो बट्टे तीन। चाहो तो आप प्लस माइनस भी लगा सकते हो, ये हो जाएगा पी का मान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व है, ट्वेल्व नंबर बोल रहा है यदि एक समीकरण दे रखी है पांच एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स प्लस का के इक्वल टू जीरो का एक मूल एक दूसरे का व्युत्क्रम है तो अल्फा के का मान ज्ञात करो। इधर देखना, दे रखा है कि अल्फा का एक मूल है वो दूसरे एक बट्टा बीटा के बराबर है, ये दे रखा है एक दूसरे का व्युत्क्रम है अल्फा बराबर एक बट्टा बीटा, ये तो मेरे को दे रखा है। तो इस इक्वेशन में देखो मैं जानता हूँ अल्फा डॉट बीटा का मान होता है सी बट्टा ए, तो देखो मैं अल्फा का मान रख देता हूँ एक बट्टा बीटा डॉट बीटा, और यहाँ से देखो सी का मान क्या है के है, के बट्टा में इस ए का मान है पाँच। देखो बीटा से बीटा कैंसिल, तो के का मान डायरेक्ट मल्टीपल कर दो, कितना होगा पाँच, तो के का मान डायरेक्ट पाँच। इसकी जो फॉर्मेट है वो ध्यान में रखना, अल्फा बराबर ये दे रखा है तो अल्फा डॉट बीटा लगाओ, और अल्फा बराबर माइनस बीटा दे रखा है तो अल्फा प्लस का बीटा लगाओ। इससे पहले वाला एक क्वेश्चन हमने किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन क्या बोल रहा है, यदि अल्फा तथा बीटा का मान इस समीकरण के मूल है, अल्फा तथा बीटा इस समीकरण के मूल है, तो one upon alpha plus one upon beta का मान ज्ञात करो। देखो सबसे पहले अपन अल्फा डॉट बीटा का मान ज्ञात कर सकते हैं, जानते हैं क्योंकि अल्फा डॉट बीटा बराबर माइनस का बी बटा ए, जब बी का मान है तीन तो माइनस के तीन बट्टा एक का मान है चार, यानी माइनस का तीन बट्टे चार। अब देखो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा, सी बट्टा ए। एक मिनट, मैंने थोड़ा सा इसको व्युत्क्रम कर लिया, सही नहीं किया। इधर देखो फिर से अल्फा प्लस बीटा का मान कितना होता है, माइनस का बी बट्टा ए, यानी कि माइनस के तीन बट्टा चार। और अल्फा डॉट बीटा का मान होता है वो होता है सी बट्टा ए, सी का मान है सात बट्टे चार। अब देखो ये दे रखा है, ये याद करना है। देखो इसके मैं लघुत्तम लेता हूँ, एक बट्टे अल्फा प्लस का एक बट्टा बीटा है तो इसके मैं लघुत्तम लेता हूँ, वो हो जाएगा अल्फा डॉट बीटा, इधर हो जाएगा बीटा प्लस का अल्फा प्लस का बीटा। ये चीज़ है। इसके मान तो अपन जानते हैं, अल्फा प्लस बीटा का मान देखो माइनस का तीन बट्टा चार और अल्फा डॉट बीटा का मान है वो सात बट्टे चार है। चार से चार कैंसिल, ये हो गई माइनस का तीन बट्टा सात, इसका मान होगा माइनस का तीन बट्टा सात। ये भी मैंने कंडीशन है वो इससे पहले वाले वीडियो में करा चुका हूँ इस कंडीशन को। अब चलिए, अब ये ध्यान रखना, हमारे जो तेरह क्वेश्चन थे, थर्टीन क्वेश्चन थे, वे मैंने कंप्लीट कर लिए।
यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर भी करना, और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। क्या सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा नए वीडियो का तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। ये Quadratic Equation के क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आप जो इससे पहले वाला वीडियो था Quadratic Equation के बारे में उसको ज़रूर देखना। उसकी जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। किसमें? डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके, तब तक के लिए सभी को जय हिंद एवरीवन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।